हेलो दोस्तों, आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी कि आम के आम और गुठलियों के दाम। मैं आज ऐसा इसलिए कह रही हूँ, जैसे कि आप देख रहे होंगे प्लेट में मैंने कुछ आलू के छिलके ले रखे हैं। आज मैंने क्या हुआ, बनाई थी आलू गोभी की सब्जी। तो अक्सर क्या होता है, जब मैं आलू का उपयोग करती हूँ सब्जी में तो आलू के छिलकों को मैं फेंकती नहीं हूँ। उससे भी एक मज़ेदार चटपटा सा स्नैक्स बनाया जा सकता है, जो बच्चों को और बड़ों को सभी को बहुत पसंद आता है। तो इसलिए मेरे घर में तो इसकी बहुत डिमांड है। तो आज उसी स्नैक्स की recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ध्यान से देखिएगा पूरी recipe को। छोटी सी recipe है, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और जल्दी ही बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देर किस बात की। आलू के छिलकों को मैंने यहाँ पर धोकर अच्छे से वॉश कर लिया था और थोड़ा सा सुखा लिया था। अब इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच कसूरी मेथी की और साथ में डालेंगे आधे चम्मच ओरेगेनो। ओरेगेनो का जो फ्लेवर है वो आलू के साथ बहुत मज़े का जाता है, तो हो तो ज़रूर से डालें। और ये डाला है इसमें इच्छा अनुसार नमक और साथ में डालेंगे यहाँ पर कुटी हुई मिर्च। आप यहाँ पर काली मिर्च भी डाल सकते हैं, उसका भी इसमें बहुत चटपटा स्वाद आता है। अभी दोनों तीनों चीज़ों को हम आलू के छिलके के साथ अच्छे से मिक्स दे देते हैं। जो मसाले हैं हमारे, जो आलू के छिलके हैं, उनके साथ अच्छे से चिपट जाएं, इस तरीके से हमें इन्हें मिक्स देना है। तो चलिए अब इन्हें रख देते हैं हम एक साइड में और कर लेते हैं एक छोटा सा काम। यहाँ पर एक बर्तन में लिया है हमने दो चम्मच मैदा और साथ में लेंगे हम एक चम्मच कॉर्नफ्लोर की। अगर ये दोनों चीज़ें आपके पास हों तो ठीक है, नहीं तो आप मैदे की जगह बेसन और कॉर्नफ्लोर की जगह आप यहाँ एक चम्मच chawal ke aate का इस्तेमाल कर सकते हैं। इच्छा अनुसार नमक और थोड़ी सी जाएगी इसमें रंगत के लाल मिर्च पाउडर और एक चुटकी जाएगी अजवाइन। नमक आप इसमें देख के डालिएगा क्योंकि हमने आलू में भी नमक डाला है। अभी फ़िलहाल में थोड़ा सा पानी डाल के हमें बिना गुठलियों का इसका एक बनाना है घोल। घोल हमें ऐसा बनाना है जैसे पकौड़ों का होता है, ना तो ज़्यादा पतला ही और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। बस इसको हमें लम्स फ्री बनाना है, इसमें कोई गांठ वगैरह ना रह जाए। तो पानी आप थोड़ा-थोड़ा कर कर ही डालें। तो ये देखिए हमारा जो घोल है बनके यहाँ पर हो गया है तैयार। बिल्कुल इसी तरीके का हमें यहाँ पर घोल चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा, इसी कंसिस्टेंसी का घोल होना चाहिए। अब करना है छोटा सा काम, ये जो घोल बना के हमने रेडी करा है इसको हम ऐड कर देंगे आलू के छिलकों के ऊपर। जो इसमें फ्लेवर है वो आलू के छिलके के अंदर आ जाए, ऐसा हमें यहाँ पर एक अच्छा सा मिक्स देना है। सारे जो आलू के छिलके हैं इस घोल से कवर हो जाए। बस अब हम इसे थोड़ी देर के लिए पाँच या सात मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में ना रखें तो एक साइड रख दें, पर अगर फ्रिज में रख देंगे तो ये काम थोड़ा जल्दी हो जाएगा। तो देखिए पाँच या सात मिनट ही हुए थे, मैंने इसको निकाल लिया है फ्रिज में से। जो भी फ्लेवर थे हमारे मसालों के वो हमारे आलू के छिलकों में आ चुके हैं। अब गैस पे कर लेंगे एक पैन में तेल को गरम। हाई फ्लेम करने के बाद इसको हम मीडियम कर देंगे और एक एक छिलके को निकाल के हम इसमें डाल देंगे। अगर आप एक साथ कई सारे छिलके डाल देंगे तो होगा क्या, वापस में चिपक जाएंगे। तो कोशिश कीजिएगा एक एक छिलके को ही डालने का।
सच में दोस्तों, अगर आपने इस तरीके से आलू के छिलकों का ये जो स्नैक्स है बना लिया ना, तो आप आलू की पकौड़े और पकौड़ी सब भूल जाओगे, ये इतना क्रिस्प बनता है और बच्चों को तो पता भी नहीं चलेगा ये आपने बनाया किससे है। तो जब भी आप आलू की कोई सब्जी या कुछ भी बनाएं तो साथ में ये स्नैक्स भी आप बना सकते हैं। इसलिए मैंने कहा था आम के आम और गुठलियों के दाम। तो देखिए दोस्तों, पलटते पलटते हुए हम इन आलू के छिलके के चिप्स को कर लेंगे तैयार। सच में आज के बाद आप आलू की छिलकों की वेस्टेज करना भूल जाएंगे अगर आपने इस तरीके से एक बार इस स्नैक्स को बना लिया। तो देखिए फ्रेंड्स, चटपटा मज़ेदार आलू के छिलकों का बना स्नैक्स हमारा तैयार है। बच्चे अगर बाहर के चिप्स खाने का आप जब भी आपसे जिद करें ना, तो आप उनको ये स्नैक्स ज़रूर से बना के दीजिए। आलू की सब्जी बना लीजिए और साथ में छिलकों के आप ये चिप्स की जगह उन्हें स्नैक्स बनाकर दे सकते हैं। बहुत मज़ेदार है। ऊपर से आप इसमें चाट मसाला स्प्रिंकल कर सकते हैं। साथ में ये बहुत ज़्यादा चटकदार और क्रिस्प बनते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम से टूट जा रहा है। तो ये इस चीज़ की निशानी है कि कितने चटकदार और क्रिस्प बने हैं। तो दोस्तों, आलू के छिलकों की ये recipe आपको अच्छी लगी हो तो video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा अगर चैनल पर नए आए हो। तो मिलते हैं नए दिन नई recipe के साथ। video देखने के लिए thanks for watching.